हेलो गाइस, स्वागत है आपका SWAPNIL CURRENT AFFAIRS हमारे यूट्यूब चैनल पर। प्रीवियस वीडियो में हमने जो क्वेश्चन सॉल्व किए थे, हमारी जो ई बुक है computer skill test, उसमें से जो क्वेश्चन है स्लाइड वन हमने जो सॉल्व किए थे आपको दिखा दूं। ये क्वेश्चन हमने प्रीवियस वीडियो में सॉल्व किए थे, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसके अलावा अभी हम लोग इस वीडियो में स्लाइड टू, स्लाइड टू इस क्वेश्चन का जो होगा पेज नंबर आपको नीचे आ जाना है, पेज नंबर नाइन पर आपको ये क्वेश्चन दिखेगा। तो ये स्लाइड टू का जो क्वेश्चन है इस वीडियो में हम लोग ये क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। इसमें आपको एक टेबल क्रिएट करना है, कुछ फॉर्मेटिंग उसमें करना होगा। इसी टाइप के क्वेश्चंस आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिलेंगे computer skill test के। तो ये क्वेश्चन है जिसे हम लोग पढ़ेंगे और इसे रिक्रिएट करेंगे। तो आपको बता दूं, अगर आप ये ई बुक डाउनलोड करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दी गई है वहाँ से आप इस ई बुक को डाउनलोड कर सकते हो, या फिर आप मुझे पर्सनली व्हाट्सअप पर मैसेज भी कर सकते हो। मेरा व्हाट्सअप का नंबर आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मेरा नंबर दिया गया है। तो हम लोग आ जाते हैं हमारे POWER POINT के स्लाइड में। अगर ये वीडियो आपने नहीं देखे तो वो भी वीडियो आपको देख लेना है। और अभी जो हम लोग स्लाइड सॉल्व करेंगे वो है slide number two, prescribed time limit to process medical claims. इस तरीके से आपको जो एक टाइटल इंटर करना है एंड यहाँ पर आपको जो है कॉलम्स एंड यहाँ पर रोज दिखेंगे तो आपको ये क्रिएट करना है। यहाँ पर नेम एंड रोल नंबर दिख रहा होगा, computer skill test यहाँ पर फुटर में लिखा गया है एंड यहाँ पर स्लाइड नंबर दिया गया है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको जो है होम टैब पर ही रहना है। न्यू स्लाइड पर जाने के बाद यहाँ पर टाइटल एंड कंटेंट वाला जो स्लाइड होगा उसे आपको ले लेना है। टाइटल बार में आपको जो टाइटल लिखने के लिए कहा गया है, टाइप करने के लिए कहा गया है, prescribed time limit to process medical claims, ये यहाँ पर आपको इंटर कर देना है। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर टाइप कर देंगे। इतना टाइप करने के बाद में आपको यहाँ पर ये देखना है कि यहाँ पर कितने कॉलम्स है एंड कितने रोज़ है। तो यहाँ पर जो टोटल कॉलम्स यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं, तीन कॉलम्स है एंड सिक्स रोज़ है। तो आपको अपनी स्लाइड पर आ जाना है एंड यहाँ पर आप देख पाओगे इंसर्ट टेबल का यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा। तो जैसे कि आपने जो स्लाइड ली हो न्यू स्लाइड से टाइटल एंड कंटेंट का जो आपने स्लाइड ली हो, तो यहाँ से आपको एक ऑप्शन मिलेगा इंसर्ट टेबल का, या फिर इंसर्ट करना है आपको कोई भी चीज़ तो आपको इंसर्ट टैब पर चले जाना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आपको टेबल का एक ऑप्शन दिखेगा। तो टेबल के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में आपको कितने रोज़ है तो वो रोज़ आपको देख लेना है एंड कितने कॉलम्स है वो भी एक बार आपको काउंट कर लेना है। तो थ्री इंटू सिक्स है। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख पाओगे थ्री इंटू सिक्स का हमने जो हमारा टेबल है वो यहाँ पर ले चुके हैं। आपको भी इसी तरीके से लेना है। यहाँ पर जो है अपने आप एक डिज़ाइन का सेक्शन ओपन हो जाएगा। अगर आप कहीं पे और पे क्लिक करोगे तो डिज़ाइन का सेक्शन चले जाएगा एंड जब आप अपने टेबल पर क्लिक करोगे तो डिज़ाइन का जो सेक्शन है, जो टैब है, वो फिर से यहाँ पर ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर जो सिंपल वाला जो डिज़ाइन है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पाओगे नो स्लाइड टेबल ग्रिड, इसको हम लोग क्लिक करेंगे तो आप देख पाओगे कि ये जो जिस तरीके से बनाया गया है उसी तरीके से आपको यहाँ पर रेप्लिका तैयार करना है। तो सबसे पहले हम लोग टाइपिंग का वर्क कर लेते हैं, then यहाँ पर फॉर्मेटिंग करेंगे।
तो जैसा कि टेक्स्ट है हमने यहाँ पर टाइप कर दी है एंड जो भी फॉर्मेटिंग यहाँ पर कहा जाएगा वो हम लोग एक बार ही करेंगे, बट यहाँ पर हम लोग सबसे पहले इसे इस तरीके से जिस तरीके से आपको दिया गया है स्लाइड में उसी तरीके से यहाँ पर आपको अलाइन करना है। Then यहाँ पर आपको टाइटल एंड टेक्स्ट जो होगा वो बुक मार्क ओल्ड स्टाइल का होगा। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, बुक मार्क ओल्ड स्लाइड यहाँ पर हम लोग दे देंगे। जैसे कि मैंने प्रीवियस वीडियो में कहा है कि जो भी यहाँ पर फॉन्ट टाइप होगा वो आपके डेस्कटॉप पर आपका जो सिस्टम होगा, आपका जो कंप्यूटर होगा, वहाँ पर ऑलरेडी वो जो फॉन्ट होगा वो इंस्टॉल्ड होगा। अगर नहीं होगा तो इन्विजिलेटर को आपको इसकी कंप्लेंट करना है, तो जो भी आपका वहाँ पर समय जाएगा तो वो आपको मिल जाएगा। तो बुक मार्क ओल्ड स्टाइल यहाँ पर हम लोग सर्च करेंगे, बुकमैन ओल्ड स्टाइल। तो बुकमैन ओल्ड स्टाइल ये हमारा आ चुका है and then 38.5 point and 18 point. तो इसे 38.50 पॉइंट इसे आपको रखना है एंड सेंटर अलाइन किया गया है एंड इसे बोल्ड किया गया है। तो देख पाओगे ये हमारा आ चुका है। तो जिस तरीके से यहाँ पर मेडिकल के बाद में यहाँ पर क्लेम्स आया है उसी तरीके से अपने आप ही यहाँ पर आ जाएगा। बस आपको इसे नीचे थोड़ा सा अलाइन करना होगा। Then यहाँ पर जो पॉइंट्स हमें कहा गया है टेक्स्ट के लिए 18 पॉइंट, तो यहाँ पर आपको कहीं पर भी क्लिक करना है एंड then इसे सिलेक्ट कर लेना है। Then यहाँ पर 18 पॉइंट कहा गया तो 18 पॉइंट कर देना है। एंड uh, यहाँ पर भी आपको जो फॉन्ट कहा गया है बुकमैन ओल्ड स्टाइल वो यहाँ पर आपको दे देना है। फिर आपको देखना है कि इसमें सिमिलरिटीज़, then ये इसे जो अलाइन किया गया है ये सेंटर अलाइन किया गया है, यहाँ पर भी सेंटर अलाइन किया गया है, बट यहाँ पर सेंटर अलाइनमेंट नहीं है। यहाँ पर जो अलाइनमेंट है वो राइट अलाइनमेंट है। तो इन छोटी छोटी बातों पर आपको ध्यान देना है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ से जो है इसे सिलेक्ट करेंगे एंड then यहाँ पर आप देख पाओगे ये अलाइनमेंट का पैराग्राफ के सेक्शन में यहाँ पर इसे सेंटर अलाइन करेंगे एंड इसे भी हम लोग सिलेक्ट करेंगे एंड सेंटर अलाइन करेंगे। ये ऑलरेडी राइट में अलाइन किया गया है। तो ये छोटी चीज़ें आपको देखना है। Then ऊपर का जो आपको यहाँ पर टेबल का जो टाइटल है S L bill type and time limit, इसे जो है बोल्ड किया गया है। तो हम भी क्या करेंगे, इसे बोल्ड करेंगे। बोल्ड करने के बाद में इसे जो अलाइन किया गया है वो सेंटर अलाइन किया गया है, तो इसे फिर से आपको सिलेक्ट कर लेना है एंड इसे सेंटर पर अलाइन करना है, सेंटर में अलाइन करना है। इसके बाद आपको जो है इसे अलाइन अच्छे से कर लेना है। जैसा कि आपको टेक्स्ट दिया गया है उसी तरीके से यहाँ पर आपको अलाइन करना होगा।
तो अभी जो ये अलाइन हुआ है आप देख पाओगे कि यहाँ पर क्लेम्स है हायर हायर स्पेशलिस्ट स्पेशलिस्ट, तो उसी तरीके से यहाँ पर भी claims hire hire specialist and specialist, इसी तरीके से आपको करना है। देखना है कि आपको ध्यान देना है छोटी छोटी बातों का। अभी इसे आप नीचे या ऊपर कर सकते हो। एंड then यहाँ पर जो है काफ़ी बड़ा ये कॉलम बना हुआ है, तो इसे आप लोग इस तरीके से शॉर्ट कर सकते हो एंड इसे आपको एज it is रखना है। तो एक बार फिर से आपको चेक कर लेना है, जिस तरीके से ये बना हुआ है उसी तरीके से ये बना हुआ है क्या। 60 डेज़, तो 60 डेज़ के नीचे आप देख पाओ कि इतना स्पेस छोटा छोड़ा गया है। तो ये स्पेस इसलिए छोड़ा गया है क्योंकि ये डबल लाइन में है, यहाँ पर भी डबल लाइन में दिया गया है, तो यहाँ पर भी स्पेस छोटा हुआ है। तो जैसा ये बना हुआ है उसी टाइप से ये हमारा जो टेबल है वो यहाँ पर बन चुका है। अभी यहाँ पर आपको जो है फुटर देना है। फुटर तो मैंने लास्ट वीडियो में बताया था किस तरीके से आपको फुटर देना है, बट फिर भी एक बार बता दूँ कि इंसर्ट सेक्शन पर जाना है, हेडर एंड फुटर का यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पर डेट एंड टाइम के बारे में मैंने प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूँ। यहाँ पर फुटर, स्लाइड नंबर, ये सारी चीज़ें एज it is आ जाएगी। Then यहाँ पर अगर आपको इंसर्ट सेक्शन पर जाकर वर्ड आर्ट ले लेना है एंड यहाँ पर आपका जो रोल नंबर होगा एंड आपका जो नेम होगा वो यहाँ पर इंटर करने के लिए कहा जाए तो वो यहाँ पर आपको इंटर कर लेना है। तो जो कि मैंने प्रीवियसली यहाँ पर इंटर किया हुआ है, इसे मैं कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर दूँगा। तो ये काफ़ी ईजी होगा ये। इसके अलावा आपको काफ़ी सारे और क्वेश्चंस बन सकते हैं, वो मैं आपको बताऊंगा कि किस टाइप के वो क्वेश्चंस होंगे। इतना होने के बाद में आपको यहाँ पर और भी क्वेश्चंस बनते हैं, जैसा कि इसे आपको कलर करने के लिए कहा जा सकता है। तो यहाँ पर क्या करो, इसके सिलेक्ट कर लेना है आपको। इसे सिलेक्ट करने के बाद में आपको होम टैब पर आ जाना है। होम टैब पर आपको शेप फिल का एक ऑप्शन दिखेगा, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है एंड जो भी कलर यहाँ पर आपको कहा गया है उस कलर में आप इसे जो है कलर कर सकते हो। ठीक है, आपको कलर का नाम दिया जाएगा तो वो कलर के नाम या फिर कलर आपको यहाँ पर करना होगा, ब्लू, रेड, जो भी कलर यहाँ पर आपको कहा जाए वो कलर यहाँ पर आपको कर देना है। तो सिंपली यहाँ पर अभी हम लोग एक ब्लू शेड दे देते हैं। यहाँ पर भी आपको कलर करने के लिए कहा जा सकता है, हाईलाइट करने के लिए कहा जा सकता है, तो इसे आप कोई डिफरेंट कलर दे सकते हो। यहाँ पर भी आपको इस तरीके से कहा सकता है, तो ये भी आप कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर आपको डिफरेंट शेप्स इंसर्ट करने के लिए कहा जा सकता है, तो यहाँ पर आपको इल्यूस्ट्रेशंस के सेक्शन में आपको यहाँ पर शेप्स का एक कॉलम दिखेगा, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जो भी आपको प्लस माइनस एरोज जो भी शेप्स कहा जाए तो यहाँ से आपको ये शेप्स ले लेना है। तो जैसा कि अभी हम लोग यहाँ पर एक शेप लेंगे, तो इस टाइप से आपको ले लेना है। जैसे आप इसे क्लिक करोगे तो एक फॉर्मेट नाम का सेक्शन जो अपने आप ही ओपन हो जाएगा, जहाँ पर आप इसे डिफरेंट कलर से फिल कर सकते हो। आउटलाइन जो है इसका डिफरेंट दे सकते हो। तो आपको बेसिकली इसी टाइप के क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। इसके अलावा एनिमेशन करने के लिए आपको कहा जा सकता है, यहाँ पर आपको सेव करने के लिए कहा जाएगा। तो फाइल को जो है आपको सेव करना है, तो सेव जब करोगे तो ऑलरेडी जो फाइल सेव है तो वो सेव हो जाएगी, या फिर आपको डेस्कटॉप में कोई फोल्डर बनाने के लिए कहा जा सकता है तो आपको क्या करना है, सेव एज का यूज़ करना है। This PC में आपको क्लिक करना है, then desktop पर आपको क्लिक करना है एंड then यहाँ पर जो है आपको एक फोल्डर क्रिएट करना है। तो राइट क्लिक करोगे आप यहाँ पर एंड then यहाँ पर न्यू पर क्लिक करोगे, एक फोल्डर कोई भी लेना है, न्यू फोल्डर, एंड then यहाँ पर आपको जो है E S I C U D C या फिर आपको यहाँ पर रोल नंबर देने के लिए कहा जा सकता है, या फिर आपको यहाँ पर आपका नेम भी देने के लिए कहा जा सकता है। तो वो आपको यहाँ पर देके इसको डबल क्लिक कर दोगे, इंटर की प्रेस करोगे तो इस फोल्डर के अंदर में ये जो POWER POINT का जो स्लाइड होगा वो यहाँ पर सेव हो जाएगा। इसका जो नाम है आपको देने के लिए कहा जा सकता है, रोल नंबर यहाँ पर आपको देने के लिए कहा जा सकता है एंड आपको सेव कर देना है। सेव करने के बाद में आपका जो पीपीटी होगा वो पीपीटी फॉर्मेट में यहाँ पर सेव हो जाएगा। इसके अलावा आपको इसे प्रिंट करने के लिए भी कहा जा सकता है, तो आपको फाइल सेक्शन पर चले जाना है, यहाँ पर प्रिंट का ऑप्शन दिखेगा तो यहाँ पर क्लिक करोगे तो ये जो प्रिंट है, ये जो स्लाइड है, ये प्रिंट हो जाएगी। या फिर आपको जो है इसे कंट्रोल पी का यूज़ करोगे तो प्रिंट का एक कमांड आ जाएगा, फिर भी वही जो है टैब ओपन हो जाएगी। एंड यहाँ पर आपको जो है कितनी कॉपीज़ चाहिए, कलर या ब्लैक एंड वाइट, ये सारे ऑप्शंस यहाँ पर दिखेंगे, तो वो आपको यूज़ करके उसको प्रिंट दे देना है। इसके अलावा अगर आपको POWER POINT के बारे में कुछ भी पूछना होगा, जो भी आपको डाउट होगा, तो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। Thank you very much guys for watching the video. Please like करिए इस वीडियो को, शेयर करें अपने फ्रेंड के साथ एंड चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching.